दोस्तों, इस गाय के गोबर में क्या निकला है? पशुपालक ने बताया कि गाय के गोबर में आंतों के टुकड़े आ रहे हैं, परंतु ये आंतों के पीस नहीं है। यह गाय के पेट से निकला एक कीड़ा है जिसे टैप वर्म या रिबन वर्म या फीता कृमि के नाम से जानते हैं। कैटल में इस Tapeworm की टीनिया सैजिनेटा व मोनिजिया वेनेडेनी प्रजातियां मुख्यतः पाई जाती है। इसकी लंबाई पाँच से छः मीटर तक होती है। पशुओं में यदि Tapeworm infestation या worms infestation होता है तो उस कंडीशन के अंदर पशुओं में क्या लक्षण होते हैं, तो इसमें एक पोर्ट वैली कंडीशन होती है। तो animal का जो पेट का साइज़ है वो बढ़ जाता है, animal सुस्त रहने लगता है, वीकनेस आ जाती है, उसका बॉडी वेट है उसका लॉस होने लगता है और डायरिया की कंडीशन होती है। और ये Tapeworm जो होता है वो एक इंटेस्टाइनल parasite होता है और इंटेस्टाइनल parasite होने की वजह से यह इंटेस्टाइन का ऑब्स्ट्रक्शन कर सकता है। वह इसमें पशुओं में पेट दर्द की समस्या भी रहती है। यह Tapeworm जूनोटिक डिजीज भी कॉज करता है। इसमें जब ह्यूमन बीइंग फूड के तौर पर आधा पका या कच्चे मीट का सेवन करता है तो इसके एग्स भी ह्यूमन बीइंग के अंदर इंटर कर जाते हैं, या कभी-कभी दूषित पानी का सेवन करने से भी ह्यूमन बीइंग में Tapeworm infestation हो सकता है। कैटल में यदि Tapeworm infestation हो भी जाए तो इलाज के तौर पर हमें कौन सी दवा देनी चाहिए? इसमें हम albendazole या oxfendazole का यूज़ कर सकते हैं। यह काफ़ी इफ़ेक्टिव होती है। Albendazole दवा हम 15 मिलीग्राम पर केजी बॉडी वेट के हिसाब से दे सकते हैं। ये दवाएं Tapeworm के सेगमेंट्स को बाहर निकाल देती है, परंतु एडल्ट worms को किल नहीं कर पाती। परंतु Tapeworm infestation के लिए ड्रग ऑफ चॉइस praziquantel दवा को माना जाता है। यह दवा वर्म को पैरालाइज करके आंतों की भित्ति से बाहर निकाल देती है। डोज की बात करें तो इसे 40 मिलीग्राम पर केजी बॉडी वेट के हिसाब से दे सकते हैं, परंतु इस साल्ट की दवा को डॉग बैक कैट्स में ज़्यादा यूज़ करते हैं। दोस्तों, यदि इस video की जानकारी आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे video को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।